हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का Sri Art Gallery के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। आज का सेशन आप सभी के लिए बहुत ही स्पेशल सेशन होने वाला है, स्पेशली ऐसे स्टूडेंट जो आर्ट टीचर की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो इस सेशन को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा और अपने फीडबैक कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करिएगा। दोस्तों, आज के सेशन की शुरुआत हम लोग पिछले क्लास के क्विक रिवीजन से करेंगे। पिछली क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था कि मदर टेरेसा पेंटिंग निर्मित है, तो इस पेंटिंग को निर्मित किया गया था एक्रेलिक रंग में। पिएटा का संबंध किस काल से है, तो इसका संबंध नवजागरण काल से रहा। मध्यकालीन संतों का जीवन रचना है, तो विनोद बिहारी मुखर्जी इसके राइट आंसर हो जाएंगे। हल्दी ग्राइडर नामक चित्र चित्रित किया गया था तो अमृता शेरगिल के द्वारा। फेरी टेल्स फ्रॉम पूर्वपल्ली प्रसिद्ध कृति है, तो के जी सुब्रमण्यम की कृति है। रंग की शुद्धता क्या होती है, तो ये आभा होती है। निम्न में कौन प्रसिद्ध प्रिंट मेकर हैं, तो ईमेल नोल्डो, हरीश हेकर और लुडविन किचनन प्रसिद्ध प्रिंट मेकर के रूप में जाने जाते हैं। ताड़पत्ती ग्रंथों की माप है, तो इसकी माप जो है 22 इंच से लेकर बाईस सही एक बटा दो इंच होती है। ताड़पत्ती ग्रंथों की सुंदर अक्षरों को लिखा जाता था, तो ये काली स्याही से लिखा जाता था। पालचित सैतरी में वृक्षों को प्राय बनाया गया है, तो नारियल वृक्षों को बनाया गया है। चित्रों के कितने प्रकार माने गए हैं, यहाँ पर आप सभी लोगों के बहुत सारे कमेंट आए थे कि चित्रों के 5 प्रकार होते हैं। दोस्तों, चित्रसूत्र हो चाहे अभिलाषितार्थ चिंतामणि हो, ये प्रसिद्ध ग्रंथ हैं और यहाँ पर जो चित्रों के प्रकार बनाए गए हैं वो 4 प्रकार हैं, आप लोग ध्यान दीजिएगा। रंगोली या सांझी किस प्रकार के चित्र हैं, तो वो धूली चित्र हैं। चित्रसूत्र कब चित्रित हुआ, पूर्व मध्यकाल में। और महाबोधि मंदिर का निर्माण किसने कराया था, तो देवपाल ने कराया था। जुम्मा मस्जिद स्थित है तो फतेहपुर सीकरी में स्थित है। तो दोस्तों, ये थे क्विक रिवीजन जो कि आप लोगों को बहुत ही बेनिफिट देंगे। आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन है कि पालघाट देवी का चौक चित्र किस शैली में बनाए जाते हैं, तो इसका सही जवाब होगा वारली शैली, अर्थात सी इज राइट आंसर होगा। वारली शैली में निर्मित जो पालघाट देवी का चौक जो पेंटिंग है, जो कि बहुत ही फेमस है, इसके बारे में जैसा उल्लेख है कि ये महाराष्ट्र के थाने जिले के दहाड़ू और चौहान क्षेत्रों में जो बसने वाली वारली आदिवासियों द्वारा विवाह एवं नई फसल की कटाई के अवसर पर बनाए जाते हैं। पालघाट देवी का चौक बहुत ही फेमस पेंटिंग है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। और इस पेंटिंग का जो माध्यम रहा है वो जल रंग और खनिज रंग है। इसका टाइम पीरियड जो माना जाता है वो समकालीन माना गया है। और इसके प्रसिद्ध चित्रकार जो हैं, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जीव शोमा मासे हैं, इनको याद रखेंगे। और ये जो संग्रह जो है वो शिल्प संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। तो इन सभी पॉइंटों को आप लोग नोट करेंगे। अगला क्वेश्चन है कि पद्मपाणि बोधिसत्व का आकार है। तो दोस्तों इसका सही जवाब जो हो जाएगा वो हो जाएगा 174 सेंटीमीटर, अर्थात ए इज राइट आंसर हो जाएगा। इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट के ऊपर देखें, जैसा कि आप लोग पद्मपाणि बोधिसत्व के बारे में जानते हैं कि ये पद्मपाणि बोधिसत्व जो है ये इसका माध्यम जो है अजंता में, ये दीवार पर मिट्टी का प्लास्टर और प्राकृतिक रंगों से निर्मित किया गया। इसका आकार जो है वो 174 सेंटीमीटर है। इसका समय जो माना जाता है वो लगभग दूसरी सदी से छठी सदी के बीच के मानी जाती है। इसका संग्रह जो है वो गुफा संख्या एक अजंता के, जो कि औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। ये भित्ति चित्र जो है बहुत ही फेमस है, जो कि पद्मपाणि बोधिसत्व के नाम से विश्व विख्यात माना जाता है। इसको आप लोग नोट करेंगे। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि नादस्वरम गणेश्यम प्रसिद्ध चित्र है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये चित्र है माना गया है और इसका सही जवाब हो जाएगा एम एफ हुसैन, अर्थात Maqbool Fida Husain. B is right answer हो जाएगा। इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट के ऊपर ध्यान देंगे। जो ये पेंटिंग है नादस्वरम गणेश्यम, इसका माध्यम जो रहा है वो कैनवास पर एक्रेलिक रंग रहा है। इसके प्रसिद्ध चित्रकार जो रहे हैं वो एम एफ हुसैन थे और एम एफ हुसैन ने इस पेंटिंग को 2004 ईस्वी में निर्मित किया गया था। ये जो संग्रह जो है वो एम एफ हुसैन की निजी संग्रह में स्थित है और इसकी माप जो है वो 40.2 इंटू 54.8 सेंटीमीटर है। इसके मेजरमेंट को याद करेंगे और जितने भी फैक्ट हैं वो सभी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इन सभी को नोट करेंगे। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसके चित्रों में भारतीय मिथकों एवं आधुनिक जीवन का समन्वय था। इसका सही जवाब हो जाएगा M F Husain. C is right answer. आप सभी लोग जानते हैं कि एम एफ हुसैन के जो चित्र रहे हैं वो भारतीय मिथकों और आधुनिक जीवन पर समन्वित हुए हैं। इसका सुंदर सादर उदाहरण जो थे, चाहे वो रामायण हो, महाभारत हो, मदर टेरेसा हो आदि तमाम ऐसे इन्होंने श्रृंखलाएं निर्मित की जो भारतीय मिथकों और आधुनिक जीवन का समन्वय इनके चित्रों में देखने को मिलता है। तो इसे नोट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे क्वेश्चन है कि किस चित्रकार की रेखा चित्र पर बॉम्बे आर्ट सोसाइटी द्वारा गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया था? इसका सही जवाब हो जाएगा K K Hebbar. A is right answer. आप लोग जानते हैं कि जो के के हैबर थे इनके रेखा चित्रों पर बॉम्बे आर्ट सोसाइटी का गोल्ड मेडल प्राप्त हुआ है और के के हैबर का पूरा नाम जो था वो कंटिगेरी कृष्ण हैबर के नाम से जाने जाते हैं। इनका जन्म जो होता है वो कर्नाटक के उडुपी जिले के कंटिगेरी गांव में सन 1911 ईस्वी में इनका जन्म होता है। तो इन सभी पॉइंटों को ध्यान देंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि नंदलाल बसु की प्रसिद्ध पेंटिंग अभिसारिका है। इंपॉर्टेंट पेंटिंग है अभिसारिका, और यहाँ पर माध्यम दिया गया है टेम्परा, तैल, एक्रेलिक है उपयुक्त सभी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा tempera. A is right answer. Next question को हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन है कि पहाड़ी व राजस्थानी कलाकारों को किस ग्रंथ ने सर्वाधिक प्रभावित किया? तो इसका सही जवाब हो जाएगा Geet Govind. C is right answer. Next question है कि बूंदी शैली के नाम से चित्रकला जानी जाती है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा कोटा, जो बूंदी शैली के नाम से जानी जाती है। सी इज राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर ध्यान देंगे। क्वेश्चन है कि कला एवं शिल्प महाविद्यालय कहाँ स्थित है? इसका सही जवाब जो हो जाएगा वो हो जाएगा Lucknow. B is right answer, क्योंकि लखनऊ में हमारी उत्तर प्रदेश की कला एवं शिल्प महाविद्यालय स्थित है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश की आधुनिक चित्रकला शैली है। इसका सही जवाब जो हो जाएगा वो हो जाएगा लखनऊ शैली। बी इज राइट आंसर, क्योंकि लखनऊ शैली को उत्तर प्रदेश की आधुनिक चित्रकला शैली के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन होगा कि लखनऊ शैली की नींव किसने रखी थी? तो इसका सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा असित कुमार हलदार साहब ने लखनऊ शैली की नींव रखी थी, तो बी इज राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि मुगल चित्रकला का जन्मदाता था, ऑप्शन के रूप में बहुत सारे दिए गए हैं, तो मुगल चित्रकला का जन्मदाता जो था वो मीर सैयद अली को माना जाता है। ए इज राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि पोथी खाने का शाब्दिक अर्थ होता है। दोस्तों पोथी खाने का जो शब्द पुस्तकालय के रूप में अनुवादित किया जाता है, तो इसका सही जवाब जो हो जाएगा वो हो जाएगा Library. C is right answer हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर जानते हैं कि बहुत सारे टर्म ऐसे आते हैं जो कि सभी को जानना बहुत ही ज़रूरी है, चाहे इसको हम लोग लाइब्रेरी कहें या इसको हम लोग पोथी खाना कहें, चाहे इसको हम लोग किताब खाना कहें, चाहे लिपि घर कहें, चाहे पुस्तकालय कहें, आदि तमाम ऐसे हैं। जैसा कि आप लोग मुग़लों के टाइम पीरियड में देखते हैं कि एक ऐसी जगह जहां बादशाह की पांडुलिपियों का संग्रह रखा जाता तथा यहीं पर जो नई पांडुलिपियां की रचना भी की जाती थी उसको हम लोग पोथी खाना के नाम से जानते हैं, तो इसको नोट करेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि मुगलों की अस्थायी राजधानी थी, तो इस क्वेश्चन का सही जवाब जो हो जाएगा वो थी Kabul. C is right answer हो जाएगा, मुगलों की अस्थायी राजधानी थी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि गुलिस्ता महल पोथी खाना सुरक्षित है, तो गुलिस्ता महल पोथी खाना जो स्थित है वो तेहरान में स्थित है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ए। तो दोस्तों इस प्रकार से हम लोगों ने फास्ट आज की क्लास को देखा और इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट जो भी नए क्वेश्चन थे मैं आप सभी लोगों को एग्ज़ाम के पैटर्न के अनुसार जितने भी कैंडिडेट हैं वो अपनी स्टडी को ध्यानपूर्वक एक अच्छे लेवल के साथ फैक्ट के नहीं बल्कि थ्योरी बेस पर याद रखें, क्योंकि एग्ज़ाम आप लोगों के बहुत ही टफ होने वाले हैं। तो आप लोगों के जो भी मैंने प्रोवाइड किया कैसे लगे अपने कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करिए और मैं इसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों को नए नए क्वेश्चन प्रोवाइड करूंगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा और अधिक से अधिक दोस्तों में शेयर करिएगा। हम लोग एक नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।